आज के इस वीडियो में Sanity के अंदर क्वेरी करने के लिए जो लैंग्वेज हम लोगों ने देखी थी ग्रॉक, उसको हम थोड़ा सा नज़दीक से देखेंगे, उसके सारे कमांड्स को चलाकर देखेंगे और ये देखेंगे कि ग्रॉक को किस तरह से इस्तेमाल करना है जब आप थोड़े से हैवी प्रोजेक्ट्स में काम करेंगे। उसी के साथ साथ एक तरीका आप लोगों को बताऊंगा जिससे कि आप लोग विद इन Sanity अपने ग्रॉक की क्वेरीज को चला सकते हैं, जिससे कि बहुत ईजिली आपको एक GUI मिलता है, एक वेब इंटरफेस मिलता है और वहाँ पर आप लोग अपनी ग्रॉक की क्वेरीज चलाकर देख सकते हैं। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में, देखते हैं सारे काम किस तरह से किए जाते हैं। यार सो फार जो हमने किया आप लोगों ने देखा, I hope आप लोगों को समझ में आया। अब हम लोग क्या करेंगे, ग्रॉक से थोड़ा बहुत खेलेंगे। मैंने ऐसे ग्रॉक से खेलेंगे मतलब मैं आप लोगों को Sanity के विजन के बारे में बताऊंगा और उसी के साथ साथ मैं आप लोगों को बताऊंगा कि किस तरह से ग्रॉक की चीट शीट में जो कमांड्स हम लोगों ने देखे थे वो हम लोग यूज़ करेंगे। तो मैं सीडी करूँगा Sanity बैकएंड के अंदर और यान स्टार्ट करूँगा जो कि खोलेगा मेरे लिए Sanity स्टार्ट। अगर आप लोगों ने अभी तक Sanity का बूस्टेड प्लान एक्सेस नहीं किया है तो यार क्या कर रहे हो यार, कर लो, फ्री है, एब्सोल्युटली फ्री है। डिस्क्रिप्शन में जाकर क्लिक करो लिंक को और यार Sanity का बूस्टेड प्लान को चेकआउट करो और एक प्रोजेक्ट बना लो उससे, ठीक है, क्योंकि उसमें काफ़ी चीज़ें आप लोगों को देखने को मिल रही हैं, तो आप लोग बना लो यार, ठीक है, एक प्रोजेक्ट बना लो, ये सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और चलते हैं हम अपने Sanity प्रोजेक्ट में। कंट्रोल क्लिक करूँगा और यहाँ पर वो जो ग्रॉक की चीट शीट मैंने आप लोगों को बताई थी उसको खोलूँगा, ठीक है। तो ग्रॉक की चीट शीट हमारे सामने है अभी और उसी के साथ साथ यहाँ पर ब्लॉग और ऑथर, ठीक है, तो ये दोनों चीज़ें हमारे सामने। अब यहाँ पर हम अभी डेस्क में हैं, ठीक है, डेस्क में हम सारी के सारी एंट्रीज़ को अपडेट कर सकते हैं। जब आप यहाँ विजन पे क्लिक करते हो ना, आप देखना मैं विजन पे क्लिक करूँगा तो मैं यहाँ पर एक क्वेरी चला सकता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हो मैंने एक क्वेरी चला रखी है पहले, मैं फेच पर क्लिक करूँगा, जो इसका रिजल्ट है वो यहाँ पर आ जाएगा। मैंने यहाँ पर क्या कहा, मैंने कहा टाइप ब्लॉग हो, यानी कि ब्लॉग के अंदर मुझे स्लग ये वाला चाहिए, यानी कि मुझे इस स्लग का ब्लॉग चाहिए, ठीक है, सिंपल सी बात है। और ये करने के बाद यहाँ पर आप देखो इसने मुझे रिजल्ट फेच करके भी दिया है, ठीक है। तो क्रिएटेड एट पर कुछ आया है, ठीक है, एक, एक ही आया ऑब्वियसली, एक स्लग का एक ही मैंने रखा हुआ है तो एक ही मुझे एंट्री देखने को मिलेगी। तो सिर्फ एक यहाँ पर रिजल्ट एरे है जिसके अंदर मुझे ये चीज़ देखने को मिली है, ठीक है। अब यहाँ पर आप लोग देखो कि मैं यहाँ पर जैसे क्लिक करता हूँ तो ये कॉपी हो जाता है टू क्लिप बोर्ड। अगर मैं इसको भी पेस्ट करूँ तो आप देखो यहाँ से लेके यहाँ तक ये पूरा ऑब्जेक्ट कॉपी हो गया। तो अगर आप किसी भी ऑब्जेक्ट को कॉपी करना चाहते हैं, जैसे, जैसे कि मान लो मैं ब्लॉग इमेज वाले ऑब्जेक्ट को कॉपी करना चाहता हूँ, मैं यहाँ क्लिक कर सकता हूँ और यहाँ पर पेस्ट कर सकता हूँ, ये ऑब्जेक्ट कॉपी हो गया। मतलब कितना आसान है, चीज़ें कितनी ईजी हो जाती हैं और कितना कन्वीनियंस मिलता है आप लोग देखो, ठीक है। सो इसी के साथ साथ आप लोग और भी क्वेरीज चला सकते हैं। तो ये वीडियो में मैं आप लोग को ये सारी क्वेरीज चलाकर दिखाना चाहता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर हम सिंपली क्या करेंगे कि स्टार अगर करेंगे तो सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स हमको देखने को मिलेंगे। तो अगर मैंने यहाँ पर स्टार कर दिया मान लो और मैंने फेच पर क्लिक कर दिया तो यहाँ पर आप लोग देखो कि zero one two three four five six seven eight सारे के सारी एंट्रीज हमारे पास आ रही हैं। आप देख सकते हो जितना भी आज तक मैंने अपलोड किया है Sanity पे वो सब मुझे देखने को मिल रहा है। तो स्टार का मतलब सब कुछ, एवरीथिंग, ऑल डॉक्यूमेंट्स, ठीक है। फिर everything with no filter supply, ठीक है, ये भी ऑल डॉक्यूमेंट्स देगा, यानी कि एवरीथिंग जिसमें कोई फिल्टर ना लगाओ। इसको अगर मैं कॉपी करूँ तो आप लोग देखो टाइप इक्वल्स टू मूवी है। अगर मैं यहाँ पर ब्लॉक कर दूँ तो कितने ब्लॉक्स हैं मेरे पास वो आ जाएंगे। सबसे पहले चार आइटम्स हैं, ठीक है, और ये कितने आइटम्स हैं ये भी बताता है, जो कि बहुत अच्छी बात है। ऑथर करूँगा तो यहाँ पर दो ऑथर्स हैं मेरे पास, ठीक है, तीन ऑथर्स हैं, तीन ऑथर्स हैं, ठीक है, आ, चार ऑथर्स हैं, ज़ीरो वन टू थ्री, चार ऑथर्स हैं, वाओ, ठीक है। तो यहाँ पर क्या चार ऑथर्स हैं मेरे पास? मैं डेस्क पर जाकर देखना चाहता हूँ, वेट कर रहा हूँ इसके लोड होने तक का। चार ऑथर्स हैं यहाँ मेरे पास, ये तो मुझे पता ही नहीं था। तीन ऑथर्स हैं यार, चार क्यों दिखा रहा है? ज़ीरो, ये एक ऑथर है ज़ीरो, एक ऑथर है वन, एक ऑथर है टू, एक ऑथर है थ्री। आई थिंक मैंने कोई ड्राफ्ट बनाया हुआ है, कहीं ना कहीं पर एक ड्राफ्ट बना हुआ है, कहीं ना कहीं तो ड्राफ्ट बना हुआ है जिसकी वजह से ये मुझे ऐसे दिखा रहा है। तो ये देखो ये ड्राफ्ट बना हुआ है, ठीक है। अगर मैं इसको डिस्कार्ड चेंजेस कर दूंगा और कंफर्म कर दूंगा और पब्लिश कर दूंगा, तब आप लोग देखना कि यहाँ पर मुझे जो नंबर ऑफ डॉक्यूमेंट्स ये दिखाएगा ये एक कम दिखाएगा। देखो ज़ीरो वन टू दिखा रहा है, पहले थ्री भी दिखा रहा था। तो ये क्या करता है ना, ड्राफ्ट के तौर पर सेव कर देता है आपके डॉक्यूमेंट्स को। मैं समझाता हूँ कि क्या मतलब है इसका। अभी तीन डॉक्यूमेंट सेव्ड है, ठीक है। मान लो मैंने यहाँ पर चेंज कर दिया, वन टू थ्री लिख दिया, अब चार डॉक्यूमेंट सेव हो चुके हैं, एक ड्राफ्ट सेव हो चुका है, ठीक है। अब मैं इस ड्राफ्ट को अपना भी सकता हूँ, ठुकरा भी सकता हूँ। अगर मैंने ठुकरा दिया या डिस्कार्ड चेंजेस करके ठुकरा सकता हूँ। अगर मैंने पब्लिश कर दिया तो मैं इसको अपना लूँगा, ठीक है, तब तब भी तीन डॉक्यूमेंट्स रहेंगे। मैंने मान लो पब्लिश कर दिया इसको, तब भी जो ड्राफ्ट था वो एक्चुअल वाले ब्लॉग में, सॉरी ऑथर में कन्वर्ट हो गया, मुझे कहना चाहिए डॉक्यूमेंट में कन्वर्ट हो गया, ठीक है। तो अभी हमारे पास टोटल तीन डॉक्यूमेंट्स हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप लोग देखो तो तीन डॉक्यूमेंट्स हैं हमारे पास, और यहाँ पर मैं आप लोग को दिखा दिखाना चाहता हूँ रन करके। अभी यहाँ पर अगर एट द टॉप देखो आप थ्री आइटम्स लिख कर आ रहा है, थ्री आइटम से लिख के आएगा क्योंकि मैंने यहाँ पर ड्राफ्ट बनाया नहीं है। अभी मैं इसको फेच करूँगा तो आप देखो फोर आइटम्स आ गया, एक ड्राफ्ट आ गया, ठीक है। तो जैसे जैसे आप टाइप करता जाते हो वैसे वैसे रियल टाइम में Sanity आपके चेंजेस को सिंक करता जाता है। तो आई होप ये चीज़ तो क्लियर है ही सबको अभी एट दिस पॉइंट, ठीक है। ये हो गई हमारी एक और क्वेरी। अब इसके बाद यहाँ पर टाइप इन मूवी पर्सन, ठीक है, टाइप या तो मूवी हो या पर्सन हो। टाइप इन का क्या मतलब है? इन का मतलब इस एरे के अंदर होना चाहिए, या तो मूवी हो टाइप या पर्सन हो, ठीक है। हम इस तरह की क्वेरी को चला सकते हैं Sanity के अंदर अपने कुछ इस तरह से, या तो टाइप जो हो हमारा इक्वल्स टू, मैं काम करता हूँ इसको मिटाता हूँ, यहाँ पर कर देता हूँ ऑथर और यहाँ पर कर देता हूँ ब्लॉग, ठीक है। तो सबसे पहले मैं ऑथर करूँगा, फिर ब्लॉग करूँगा और यहाँ पर ब्लॉग कर दूँगा। फेच करता हूँ और आप लोग देखो जैसे मैंने फेच किया यहाँ पर zero one two three four five, ये सारे के सारे आ गए मेरे पास, यहाँ तो ऑथर और ब्लॉग सब आ गए, ठीक है। तो ये चीज़ें आ गई मेरे पास। इसके बाद एक और क्वेरी अगर मैं चलाकर दिखाऊँ तो देखो यहाँ पर आप रिलीज़ डेट के हिसाब से भी ले सकते हो ब्लॉग को। अब मान लो मैं चाहता हूँ कि मुझे वो ब्लॉग चाहिए, type is equal to blog करता हूँ, मुझे वो ब्लॉग चाहिए, पॉपुलैरिटी हटाऊंगा मैं, जिसकी रिलीज़ डेट 2022 करूँगा सबसे पहले तो मैं, और जून करूँगा और यहाँ पर मैं पाँच कर दूँगा, ठीक है। मैं इस क्वेरी को अगर रन करूँ तो no documents found in data set production that matches query this, ठीक है। अगर मैं इसको थोड़ा सा कम करूँ, मान लो पाँच पाँच करूँ, तब सारे आएंगे क्या? तब भी कह रहा है नहीं आ रहे हैं। तो रिलीज़ डेट है ही नहीं मेरी, रिलीज़ डेट यहाँ पर है ही नहीं ब्लॉग में, क्रिएटेड एट है, ठीक है, क्रिएटेड एट है, रिलीज़ डेट क्रिएटेड एट है। तो मैं ब्लॉग के अंदर जाऊँ और उसके बाद मैं अगर नीचे आकर आप लोग को दिखाऊँ डेट, डेट कहाँ पर है, क्रिएटेड एट, ठीक है, इसका नाम है क्रिएटेड एट, और क्रिएटेड एट कर दूंगा इसको मैं, उप्स यहाँ पर मुझे चेंज करना है, और मैं इसको छः ही रहने देता हूँ अभी। अभी मैं इसको फेच करूँगा तो यहाँ पर कुछ भी नहीं आया अभी भी। ये क्या हो रहा है, type blog created at is greater than पाँच छः दो हज़ार बाईस। तो हाँ अब आ गया, देखो पाँच जून 2022 के बाद जितने आइटम्स थे वो सारे आ गए। सिर्फ एक ही आइटम मैंने बनाया था पाँच जून के बाद। अगर पाँच पाँच कर दूँ तो मेरे पास कितने आइटम्स आएंगे, तो आप देखो यहाँ पर तब भी एक ही आइटम आ रहा है। ऐसा क्यों? टाइप ब्लॉग पाँच पाँच दो हज़ार बाईस के बाद, दो हज़ार बाईस के बाद मैंने कितने बनाए हैं, सिर्फ एक बनाया है, एक ही आ रहा है सिर्फ, ठीक है। लगता है यहाँ पर क्रिएटेड एट है नहीं, यहाँ पर क्रिएटेड एट है नहीं एक्चुअली। अगर मान लो मैं इसका क्रिएटेड एट कर दूँ तीस जून, ठीक है, और पब्लिश कर दूँ JavaScript ट्यूटोरियल टू का, और मैं यहाँ पर तीस जून लिख दूँ, यानी कि मैं यहाँ पर लिख दूँ तीस ज़ीरो सिक्स, और इसके बाद मैं फेच करूँ तो आप देखो ये वाला आइटम आ गया JavaScript ट्यूटोरियल टू। तो इस तरह से आप लोग डेट टाइम की क्वेरीज चला सकते हो। फिर इसके बाद ये वाली क्वेरी अगर मैं दिखाऊँ आप लोगों को तो आप देखो यहाँ पर टाइप मूवी हो और उसके बाद हमने ये पूरी चीज़ जो है इसको एक ब्रैकेट में डाल दिया, यानी कि ये चीज़ अपने आप में चलेगी। ये चीज़ इवैल्यूएट होगी ट्रू या फॉल्स में हर डॉक्यूमेंट के लिए। अगर टाइप मूवी है तब वो आएगा, वरना नहीं आएगा। और उसके बाद ये पूरी चीज़ इवैल्यूएट होगी, ठीक है, ये ट्रू या फॉल्स हो सकता है। और उसके बाद यहाँ पर ये less than, greater than, less than equal to, greater than equal to, equal to, ये सब तो आपको मालूम है, ठीक है, ये सब तो मैं नहीं बताने वाला। नॉट इक्वल टू, फिर इसके बाद यहाँ पर नॉट इक्वल टू ऐसे भी बना सकते हो आप, नॉट बाहर लगा दिया और फिर इसके अंदर ब्रैकेट में इक्वल टू इक्वल टू कर दिया, ऐसे भी कर सकते हो। Not equal via double negatives, आप दो बार यहाँ पर even equal via double negatives. तो मैं यहाँ पर देखता हूँ क्या लिखा है, not not equal, not of not of equal कर दिया, उसका मतलब इक्वल होता है, ठीक है। फिर अगर मैं थोड़ा सा और आगे बढ़ूँ तो यहाँ पर name is less than Baker, alphabetically आप कंपेयर कर सकते हो, और यहाँ पर और भी बहुत सारी चीज़ें दी हुई हैं। तो ये जो विजन होता है Sanity का, यहाँ पर आप अपनी ग्रॉक की क्वेरी चलाकर देख सकते हो, और आप लोग ग्रॉक की क्वेरी जब चलाओगे तब आपको पता चलेगा वो क्या चीज़ रिटर्न करने वाला है, ठीक है। तो अगर मैं अपने ब्लॉग को अभी दिखाऊँ आप लोगों को, तो सो फार अभी हमारी सिचुएशन कुछ इस तरह है।
मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि सी डी करूँगा नेक्स्ट फ्रंट एंड में और यार्न डेव करूँगा, और इसके बाद चल जा भाई, थोड़ा टाइम लेता है शुरुआत में चलने में। ये इस तरह से हमारी ये दिख रही है, ठीक है। और मैंने एक चीज़ करी थी यहाँ पर कि जो मेरा ये, अ, ब्लॉग वाला सेक्शन है, इसका अगर मैं कोई भी पोस्ट पढ़ूँ तो इसमें जो ये बनकर आ रहा है ऊपर वो ऐसा बनकर आ रहा है, ठीक है। लेकिन अगर मैं स्लैश ब्लॉग्स पर जाऊँ, मैं कुछ ऐसा करूँ, मैं स्लैश ब्लॉग्स पर जाऊँ तो वो कुछ ऐसा बन के आ रहा है, ठीक है। तो थोड़ा सा डिफरेंट है कलर इसका और इसका, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर जो नेव बार है उसको कॉपी करूँगा और nav bar dot J S में डाल दूँगा। तो ये I guess हमारा नेव बार है, if I am not wrong. तो मैं इसको कंट्रोल एक्स करूँगा और यहाँ पर रिप्लेस कर दूँगा नेव बार से, ठीक है। तो N A V B A R, ये आ क्यों नहीं रहा यार, इसने रिकमेंड नहीं किया नेव बार। तो नेव बार कैपिटल बी, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर कंट्रोल स्पेस करूँ नेव बार, ठीक है, तो ऊपर इंपोर्ट हुआ है नेव बार कि नहीं हुआ? नहीं हुआ, ये आ गया nav bar from components nav bar, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, ये जो डिव है इससे रिप्लेस कर दूंगा, फॉर्मेट डॉक्यूमेंट करता हूँ पहले और यहाँ पर डाल दूंगा डिव, ठीक है। और अभी देखता हूँ यार कि क्या सीन बना। तो यार सीन तो अच्छा बन गया, ठीक है, लेकिन एक दिक्कत आ गई। दिक्कत क्या आ गई भाई? दिक्कत ये आ गई कि यहाँ पर ये हिडन हो गया, ठीक है। तो यार ये क्या चल रहा है, ये क्या चल रहा है, मैंने गलत चीज़ डाल दी पता है नैव बार में। तो ये जो हिडन वाला पार्ट है ना, ये डाल दिया, मुझे उसके नीचे वाला पार्ट डालना था। कोई बात नहीं, मैं वो भी उठा के डाल दूंगा, कोई इतनी बड़ी चीज़ नहीं है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर जो मेरा ब्लॉग है, यहाँ पर sorry slug dot J S जो है, यहाँ पर मैं नीचे आऊँगा और जहाँ पर मेरा नैव बार है वहाँ उसको मैं कॉपी करके डाल दूँगा यहाँ पर। तो जिसमें देखने की कोशिश कर रहा हूँ कि यहाँ और यहाँ क्या डिफरेंस आ रहा है, ऐसा क्या है यहाँ पर जो यहाँ नहीं चल रहा है यहाँ चल रहा है। इसको मैं अगर रिलोड करूँ तो ये कह रहा है कि हाइड्रेशन फेल्ड, वाओ। तो यार इस प्रॉब्लम को भी सॉल्व करना पड़ेगा। ये प्रॉब्लम मैंने मोल ली है तो यार सॉल्व तो मैं ही करूँगा इसको। फॉर्मेट डॉक्यूमेंट में करूँगा इसको और इसको ज़रा मैं दोबारा से स्टार्ट कर लेता हूँ अपने सर्वर को। रिलोड किया मैंने और हाँ ये अब आ गया, देखो नैव बार भी आ गया ऊपर मेरा। और इसको मैं रिलोड करूँ अगर तो यहाँ पर जो नैव बार है वो मेरा नहीं आ रहा है ठीक से। तो यार ये चल क्या रहा है यार, यहाँ पर वो बैकग्राउंड क्यों नहीं मिल रहा है नैव बार को, ये मुझे समझ नहीं आ रहा है। ये नैव बार तो दिख रहा है लेकिन इसका कलर क्यों नहीं आ रहा है? तो क्या मैंने इसके कलर के बारे में कुछ बात करी है यहाँ पर? बीजी प्राइमरी, बीजी प्राइमरी, अगर मान लो मैं इसके बैकग्राउंड को ब्लैक कर दूँ तब ये आ गया।
बट यहाँ पर दिक्कत क्या आ रही है, स्लैश ब्लॉग्स में जाते हैं और देखते हैं कि हम नैव बार यूज़ भी कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। हम कर तो रहे हैं नैव बार को यूज़, बट ये नैव बार रेंडर क्यों नहीं हो रहा है? फिर हम यूज़ कर रहे हैं तो नैव बार को हमने यूज़ किया है बट ये नैव बार रेंडर नहीं हो रहा है, विच इज़ अ प्रॉब्लम। या फिर यहाँ पर हमारा जो ये नैव बार है, ये ये नैव बार रेंडर नहीं हो रहा है, ये नीचे वाली चीज़ रेंडर हो रही है, ठीक है। तो ये भी हमको देखना है। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो ये एच वन ही हमारा रेंडर हो रहा है। I just want to see कि यार क्या दिक्कत क्या आ रही है यहाँ पर। इसको मैं रिलोड करूँ तो ये कुछ इस तरह से आ रहा है, या तो यहाँ पर बीजी प्राइमरी डिफाइंड है जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है। तो मैं क्या एक काम करूँगा, यहाँ पर इंस्पेक्ट करके इसका कलर देखूँगा, इसका जो भी कलर है ना वो दे दूँगा, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर लिखूँ कलर रेड, और मैंने आपको बताया था कि ये कलर आप इस तरह से कॉपी कर सकते हो। तो अगर मैं यहाँ पर नैव बार के अंदर जो डिव है उसको एक क्लास नेम दूँ और यहाँ पर लिख दूँ बीजी कुछ इस तरह से, तो क्या ये ओबे करेगा? हाँ कर रहा है ओबे, ठीक है, बढ़िया। तो एक्चुअली क्या है ना, जो स्टाइल शीट्स इंपोर्ट रखी है ना उनकी वजह से ये चीज़ हो रही है। तो नैव बार हमारा अभी यूनिफॉर्म है। मैं बस बेसिकली ये चाहता था कि जो मेरा नैव बार है वो सिंपली एक जैसा दिखे सब जगह, ठीक है। तो ये जो डिव है मेरे नैव बार के अंदर उसको मैं एम एक्स दूंगा, यानी कि मार्जिन एक्स में दूंगा। तो मैं यहाँ पर सिंपली क्या करूँगा, मार्जिन दूंगा नैव बार के अंदर जाकर अपने इमेज को, ठीक है, जहाँ पर वो इमेज लगा हुआ है। तो यहाँ पर मैं class name is equal to M X बारह दे दूँगा, ठीक है। और यहाँ पर मैं रिलोड करूँगा तो ये ऐसा दिख रहा है और यहाँ पर ये ऐसा दिख रहा है। तो शायद मैं अगर बढ़ाऊँ इसको तो कुछ हो, अगर मैं इसको इंस्पेक्ट करूँ तो ये एम एक्स बारह तो मिला हुआ है इसको, लेकिन इसको कंटेनर क्लास मिली हुई है एक, और यहाँ पर कंटेनर क्लास में शायद कुछ स्पेस मैक्स विड्थ डिफाइंड है। तो यहाँ कंटेनर क्लास दी हुई है, यहाँ पर भी कंटेनर क्लास दी हुई है, लेकिन मैक्स विड्थ शायद कंटेनर में डिफाइंड नहीं है। या फिर अगर मैं इसको मार्जिन ऑटो करूँ तब ये सेंटर पे आए। तो मैं काम कर सकता हूँ, कंटेनर के साथ साथ एम एक्स ऑटो भी कर दूँगा, ठीक है। तो कंटेनर के साथ साथ I guess अगर मैं एम एक्स ऑटो कर दूँ तो मेरा काम बन जाएगा, मुझे एम एक्स बारह देने की भी ज़रूरत नहीं है, if I am not wrong obviously. तो मैं रिलोड करूँ तो ये यहाँ पर आ गया, और मैं इसको रिलोड करूँ तो ये यहाँ पर आ गया। अभी हम इस पेज से इस पेज में जाएंगे तो देखो बिल्कुल यूनिफॉर्मिटी आ गई है, ठीक है, बढ़िया यूनिफॉर्मिटी आ गई है, कोई देखकर ये नहीं कह सकता ये डिफरेंट पेजेस हैं, बढ़िया हो रहा है अभी सब कुछ। और ये हमारा जो कंटेंट है ये आ रहा है हमारे डेटाबेस से, Sanity से, ठीक है। तो Sanity का बूस्टेड प्लान अगर आप लोगों ने नहीं लिया है तो ले लेना, उसी के साथ साथ Sanity की Playlist भी आप लोग एक्सेस कर लेना। अभी के लिए इस video में इतना ही guys, thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.